आदरणीय मित्रों, बचपन के दिनों में सुपरहिट फिल्म आई थी दिल। उसका गाना था कि यार जलने वालों को जलाएंगे, प्यार में जिएंगे मर जाएंगे। वो गाना था तो पुराना, लेकिन आज जीवंत हो चला है। दरअसल अंबानी ने राहुल घमंडी को जलाने का निर्णय लिया है। आप स्वयं देख लीजिए, Ambuja Cements ने पन्ना सीमेंट को खरीद लिया है। 9000 करोड़ की कंपनी को 10,000 करोड़ के आसपास के दाम में उठा लिया है। इस ट्रांजैक्शन के बाद Ambuja Cements का भारतीय Share Market में हिस्सा 2% से बढ़ गया है और दक्षिण भारत में उनका मार्केट शेयर 8% से इजाफा मार गया है। इस पूरे ट्रांजैक्शन की सबसे अच्छी बात यह है कि Ambuja Cements लोन लेकर कंपनी नहीं खरीद रही है। कंपनी ने जो पैसा कमाया उसी के माध्यम से नई कंपनी को खरीदा जा रहा है। सोने पर सुहागा वाली बात यह है कि Ambuja Cements, अडानी समूह की Ambuja Cements सिर्फ पन्ना सीमेंट को खरीदने के बाद शांति से नहीं बैठेगी। इसी तरह से अन्य छोटी-छोटी सीमेंट कंपनियों को उठा लिया जाएगा और अंबुजा का, अडानी का प्लान है कि वो जल्दी ही 3-4 साल में भारत की सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी बन जाएंगे, अल्ट्राटेक को पछाड़कर। अब महोदय, आप में से अधिकांश लोगों को लग रहा होगा कि कल मार्केट खुलते ही Ambuja Cements हमें खरीदना है। तो महोदय, अंबुजा को लेकर आपने जो निर्णय लेना है आप स्वतंत्र हैं, खूब लीजिए, लेकिन हमारा आपकी सेवा में निवेदन है कि सीमेंट सेक्टर की एक समस्या है और हम इसलिए कह सकते हैं क्योंकि हम सीमेंट व्यवसाय से थोड़ा जुड़े हुए हैं। सीमेंट में ओवर सप्लाई कंसर्न है। देखिए, ये कस्टमर्स के लिए अच्छी है, सरकार के लिए अच्छी है, उनको इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना है, बगैर सीमेंट के तो वो होगा नहीं। लेकिन सीमेंट की चूंकि सप्लाई अधिक है, इसलिए सीमेंट कंपनियों को मुनाफा कम हो रहा है। सीमेंट में खरीदने वाले हाथों की तुलना में बेचने वाले हाथ ज्यादा हो चले हैं श्रीमंत। इसलिए सीमेंट कंपनियों में ये जो लड़ाई चल रही है, देखिए हाथियों की लड़ाई में कुचली सिर्फ घास जाती है। इसलिए सीमेंट कंपनियों में खास तौर पर जो महंगे दाम की सीमेंट कंपनियां हैं उनमें निवेश करने से बचिएगा। हाँ, कोई सीमेंट कंपनी है जो आपको पसंद है, लंबी अवधि का व्यू पॉइंट है, तो बात अलग हो जाती है, किंतु अगर शॉर्ट टर्म पोजिशनल व्यू है तो चार्ट देखकर निर्णय लीजिएगा, कहीं ऐसा ना हो कि आप ऊंचे दाम पर लेकर फंस जाएं। सीमेंट की डिमांड है, उसे बढ़ना है, मान गए राजा जी आपकी बात, लेकिन वैल्यूएशन के कॉन्सेप्ट नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। अडानी आगे बढ़ते रहें, राहुल गांधी जलते भुनते रहें, किंतु हम लोग वही शेयर्स खरीदेंगे जो वाजिब दाम पर मिलने वाले हैं। अब आपका आदेश हो सकता है कि अरे देवेश, हमें बताओ कौन सी कंपनी खरीदनी है। तो आदरणीय महाराज, आपको रिकमेंडेशन देने में मुझे गौरव की अनुभूति होगी। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाने का कष्ट कीजिएगा महोदय।